हेलो प्रेंट अज हम बनाने वाले आलू परवल की चटपटी सब्जी जो बनाना बहुत ही असान जटपट बन जाती है तो प्रेंट यहाँ पर हम गैस पर रख लिये हैं कढ़ाई और इसमें हम ले लिये हैं सरसो का तेल तो स्टेल मेरा गरम हो गया और यही पे हम आलू और परवल को काट कर ले लिए इसको डाल देंगे इसको हम मिक्स कर लेंगे मिक्स करकर इसको दो मिनट के लिए धकन लगा कर हलका से ब्राउन होने तक इसको पका लेंगे दो मिनाट बार धकन हटा लेंगे और देखे परवल और आलू अच्छे से ब्राउन हो गया है तो फिर इस तरीके से फ्राई करके आज सब्जी बनाएं सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है और सब्जी जब भी फ्राई करें आप थोड़ा साइड में कर लें जिससे की एक्स् मून लेंगे याज मेरा हलका सकती हो जाएगा और अब इसमें डालेंगे अद्रक और लसुन मिर्च का पेष्ट है तो फेर्ड़ का जो पेष्ट है आप उसको बनाकर टाले इसको हम मिक्स कर लेंगे यही के हम डालेंगे अधा छमस हल्दी पाउडर एक चमस धनिया इसको mix कर लेंगे और यही पर हम डाल देंगे fry किया हुआ सब्जी तो फ्रेंड आप एक बार इस तरीके से सब्जी बना कर दिखें बहुत इस टेश्टी सब्जी बनती है सब्जी को मसाले में mix कर लेंगे और ढ़कन लगाकर दो मिनट के लिए low flame पे पकने देंगे जिससे कि सब्जी मसाले में अच्छे से कोट हो जाए दो मिनट बाद हम ढखकन लगाकर पांच मिनट इससे low flame पे पकने देंगे पांच मिनट बाद हम ढखकन हटा लेंगे और सब्जी को अच्छे पूँआऑ दखेए सही अलोग परॉरी सबजी तयार है अगर रेश्पी पसंद आए तो आप लाइक करें नपसंद आए तो पसाओ आपने से